सराज की इनोवेटर ओमप्रकाश ठाकुर ने मोबाइल SMS लाइट कंट्रोल सिस्टम तयार किया है। इस सिस्टम पर जब मैसेज करते हैं तो ये ओन या ओफ होता है। ये सिस्टम मोबाइल नेटवर्क पर काम करता है। इसे कहीं से भी ऑपरेट किया जा सकता है। सरकारी लगभग 65 सरकारी वागेर सरकारी शैक्ष्रिक संस्थानों में विद्यार्थियों के बीच सांझा किये गई जिसके लिए उनके पास शिक्षा विवाग की अनुमती थी। ओम्रकाश ठाकुर ने कहा कि उनके द्वारा ये जानकारी निशुल्क दी गई है। नमस्कार सात्यों आज हम बात करेंगे हमारे नए उपरेटिंग सिस्टम जो की मुवाइल एसमेस उपरेटिंग सिस्टम है। अब इसमें होता क्या किसी भी लाइट या जो भी वी दूटूप करन आपने मुवाइल से कंट्रोल करके ओन आफ करना होगा तो इससे हो जाता है। और से आप देख सकते हैं, हम ने फिलाल इसको हमारी ई वी स्पोटार परनाली के साथ जोड़ दिया है। जिसमें सेलफॉन के जरिये ही विस्पोट किया जा सकता है तो अब हम प्यारी करते हैं थोड़ा पीछे जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि यह जो इविस्पोटक है इस पर सुतली बंब का इस्तेमाल किया गया है और इसे कहीं से भी अपने सेलफॉन के जरिये अपरेट करके जैसा आप देख सकते हैं कि मेरे हाथ में मेरा सेल फॉन है तो इसमें हम मैसेज में जाएंगे और यह जो लाइट नाम से सेव है इस अपरेटिंग सिस्टम का जो नाम लाइट रखा गया है तो जैसे हम इस पर उन टाइप करके इसको सेंड करेंगे तो यह बिस फॉट कर है यह सारा सिस्टम मोबाइल नेटवर्क पर काम करता है तो जैसे हमने मैसेज भेज दिया है और कुछ सेक्ड़ों में ही इसको विसपोट कर देगा जैसा आप सभी लोगों ने देखा कि इसमें दूर से ही फॉन के जरिए विसपोट हो गया है इसी ऑपरेटिंग सिस्टम से आप जैसे हमारे स्प्रे पंप है इलेक्ट्रिकल ग्रीन हॉस में लगने वाले पंपेज है और लाइट वगेरा जो भी आप चाहे उसे कंट्रोल क कर सकते हैं उमीद है कि आपको मेरा यह प्रियोग अच्छा लगए